नमस्ते। आजकल बहुत सारे webinar हो रहे हैं और webinar कुछ अच्छे होते हैं और कुछ नहीं होते हैं। कहीं पर webinar में कुछ टेक्निकल डिस्टर्बेंस आता है और कहीं पे पार्टिसिपेंट्स की तरफ से या फिर ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइजर की तरफ से कुछ डिस्टर्बेंस आता है, जिसकी वजह से वो webinar सक्सेसफुल नहीं होता है। तो इसीलिए मैंने सोचा कि चलो इस विषय पर कुछ बनाया जाए। netiquettes ये एक कॉन्सेप्ट है। जिस तरह से हमारे एटिकेट्स होते हैं उसी तरह से इंटरनेट पर जो एटिकेट्स होते हैं उसको हम netiquettes बोलते हैं। तो नेटवर्क में जो हमें करना होता है, तो जो online webinar होते हैं उस तरह से उसमें हमें किस तरह से बिहेव करना चाहिए उसके लिए ये netiquettes है। तो नेट netiquettes कोई रूल्स नहीं है, कोई रेगुलेशन नहीं है, ये कुछ कॉमनली एक्सेप्टेड बिहेवियरल पैटर्न्स है कि हमें किस तरह से बिहेव करना चाहिए इन वेबिनार्स में, जिससे कि webinar पूरी तरह से सक्सेसफुल हो। तो netiquettes दोनों तरफ से, ऑर्गेनाइजर की तरफ से भी है और पार्टिसिपेंट्स के लिए भी है। तो चलिए देखते हैं कि, कि ऑर्गेनाइजर्स के लिए क्या क्या netiquettes है। उन्होंने जो भी webinar का इनविटेशन बनाया है उसमें उन्होंने शेड्यूल ठीक से देना चाहिए, उनके डेट्स ठीक से देनी चाहिए और कौन सा सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन यूज़ करने वाले उसके बारे में बताना चाहिए, ताकि जो पार्टिसिपेंट्स है वो सॉफ्टवेयर या ऐप डाउनलोड करके उस पर प्रैक्टिस कर ले। और जितने पार्टिसिपेंट्स को आप इनवाइट करके ज्वाइन कर सकते हो उतने ही पार्टिसिपेंट आप लो। बहुत बार ये देखा गया है कि ज़्यादा पार्टिसिपेंट्स आ गए और वो पार्टिसिपेट नहीं कर पाए और वो बाहर बैठे रहे। अगर कोई फ्री एडिशंस होता है, जूम का होता है, गूगल मीट का होता है या फिर कोई और होता है, तो उसमें एक लिमिट होता है पार्टिसिपेंट्स का, उससे ज़्यादा है तो नहीं कर सकते, तो वो बाहर ही बैठे रहते। तो ये ठीक नहीं कि हमने हमने पार्टिसिपेंट्स को रजिस्टर करने के लिए बोला है लेकिन हम उनको एकोमोडेट नहीं कर पा रहे, हम उन्हें मीटिंग में इन नहीं कर पा रहे। तो उतने ही पार्टिसिपेंट्स आप लो जितने आपके सॉफ्टवेयर में अलाउड है। जो भी आपका सॉफ्ट जो भी आपका टाइम दिया है उसी टाइमिंग पे आपको चाहिए कि आप अपना webinar स्टार्ट करें, लोगों को वेटिंग ना कराएं, नहीं तो इससे आपका इम्प्रेशन ख़राब होता है। जो इंटरेक्शन होती है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा समय हम देते हैं स्पीकर्स को और उसके बाद थोड़ा समय देते हैं हम इंटरेक्शन में पार्टिसिपेंट्स के साथ। तो मुझे लगता है कि ये क्योंकि ये webinar होता है इसमें ज़्यादा डिस्कशन होना ज़रूरी होता है, तो जितना समय स्पीकर को दिया गया है उतना ही समय क्वेश्चन आंसर्स के लिए भी देना चाहिए, पार्टिसिपेंट्स के इंटरेक्शन के साथ भी देना चाहिए। ये ना हो कि पार्टिसिपेंट सिर्फ आए और सुनकर चले गए और उन्होंने उन्हें कुछ क्वेश्चन पूछने का मौका ही नहीं मिला।
हमेशा ऑर्गेनाइजर की तरफ से प्लान टू रेडी होना चाहिए। जैसे कि अगर जो स्पीकर बात कर रहा है उनका अगर स्क्रीन शेयर नहीं हो, हो पा रहा है या फिर उनकी तरफ से इलेक्ट्रिसिटी नहीं है या किसी टेक्निकल इश्यू की वजह से वो नहीं ऑनलाइन आ पा रहे, तो उस समय में आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि उस समय ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेंट्स तो लॉग इन कर चुके हैं, तो आपको उनको कुछ एकेडमिक इनपुट देने के लिए प्लान टू भी रेडी होना चाहिए। जैसे जो ऑर्गेनाइजिंग टीम में से ही कोई हो जो पावर पॉइंट कुछ प्रेजेंट कर सके उसी थीम से रिलेटेड, ये ना हो कि उनका टाइम वेस्ट हो जाए। जब भी कोई ये और webinar चल रहा हो तो मॉनिटर करना चाहिए एक टीम ने पूरी तरह से, और किस तरह से पार्टिसिपेंट को कंट्रोल में करना चाहिए। कभी-कभी ये होता है कोई पार्टिसिपेंट्स माइक चालू कर देता है या फिर स्क्रीन शेयर कर देते हैं या फिर कुछ चैट रूम में जाके कुछ अजीब गजीब सवाल पूछते हैं या फिर कुछ अलग से बातें करने लगते हैं, तो उनको म्यूट करना, उनको रिमूव करना, उनको इंस्ट्रक्ट करना, ये इस ये काम ऑर्गेनाइजर की तरफ से एक टीम ने करना चाहिए। Webinar के बाद जो भी आपने प्रॉमिस की है डेट, उस हिसाब से सर्टिफिकेट सबको मिल जाने चाहिए। अगर नहीं मिलते तो आपने उस वो फीडबैक भी उनसे लेना चाहिए कि सबको मिले हैं या नहीं मिले हैं। इसके लिए आपने जो भी ग्रुप तैयार किया है, ज़्यादा से टेलीग्राम पे ही करते हैं क्योंकि वहाँ पे लिमिट बहुत ज़्यादा है पार्टिसिपेंट्स की, कितने भी आ सकते हैं, दो लाख तक पार्टिसिपेंट्स उसमें आ सकते हैं। तो अगर आपने कोई ग्रुप बनाया है तो वहाँ पर आप रेगुलरली कम्युनिकेट कीजिए, आप बताते रहिए सबको कि किस तरह से आने वाला शेड्यूल क्या है। रोज़ अगर दो तीन दिन का है तो रोज़ आपको मॉर्निंग में सुबह या फिर अगली अगली शाम को दे क्या होने वाला है ये आपने एक दिन पहले उसमें डालना चाहिए। तो रेगुलरली कम्युनिकेट होना चाहिए। ग्रुप बनाने के बाद सारी चीज़ें जैसे कि ऑप्शन फॉर्म या फिर फीडबैक फॉर्म आप देने वाले हो, भेजने वाले, सर्टिफिकेट हमने भेज दे दिया, आप ईमेल चेक चेक कीजिए। इस तरह से बार बार रेगुलर कम्युनिकेशन उस ग्रुप में करना चाहिए। और जैसे काम पूरा हो जाता है तो आप हर एक पार्टिसिपेंट को रिमूव करके फिर ग्रुप डिलीट कर, कर दीजिए। ये ना हो कि आपने सिर्फ अकेले ग्रुप से निकल गए तो उस ग्रुप का एडमिन कोई और बन जाता है और फिर उस ग्रुप में अगर कुछ हो जाए तो उसमें भी प्रॉब्लम, दिक्कत आ सकती है। तो ये तो netiquettes थे ऑर्गेनाइजेशन के लिए जो ऑर्गेनाइजर होते हैं। अब जो पार्टिसिपेंट्स है उनके भी लिए कुछ बिहेवियरल के कुछ netiquettes हम बता सकते हैं, कुछ बना सकते हैं। या तो जो एज अ पार्टिसिपेंट आपको जिसमें भी भाग लेना है तो आप ये जानिए कि वो सॉफ्टवेयर कौन सा है और वो पढ़िए, वो समझिए और उसके सारे फीचर समझ लीजिए। ये नहीं कि आपने सिर्फ फर्स्ट टाइम आप आ गए और ऐप में लॉगिन कर लिया और आपको सारी चीज़ें आ गई। अगर आप इसी तरह से आते हैं तो आप पूरी webinar को डिस्टर्ब कर सकते हैं। तो आप पूरी तरह से देख लीजिए कौन सा ऐप है, उसमें प्रैक्टिस कीजिए, एक ज्वाइंट सेशन कीजिए अपने फैमिली के साथ या फिर किसी दोस्तों के साथ और समझ लीजिए कि किस फीचर का क्या मतलब है।
अगर आपको शेड्यूल से रिलेटेड या फिर कोई भी रिलेटेड क्वेरी है तो आप डायरेक्टली ऑर्गेनाइजर से बात कीजिए, कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ होता है। जो भी टाइम होता है आप समय से पहले ज्वाइन कीजिए, पाँच मिनट पहले ही ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि कभी कभी ये देखा गया है कि ज़्यादा पार्टिसिपेंट्स होने की वजह से जो बाद के पार्टिसिपेंट्स होते हैं वो अंदर नहीं आ पाते, तो आप जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लीजिए। पूरी तरह से आप फुल फोकस रहकर सीरियसली कंसंट्रेट कीजिए पूरी जो स्पीकर जो बातें बोल रही है, क्योंकि आप घर में बैठे हो शायद तो आप मोबाइल इधर रख के उधर गए, फिर कुछ काम कर लिए, फिर आकर देख लिया, इस तरह से ना हो। पूरी तरह से आप फोकस कीजिए, क्योंकि ये पूरा webinar ऑर्गेनाइज करने के लिए ऑर्गेनाइजर्स ने बहुत मेहनत की है, स्पीकर भी बहुत मेहनत से वहाँ आए हैं, उन्होंने उनका जो नॉलेज है वो नॉलेज आपसे शेयर कर रहे हैं, तो आप सीरियसली सुनिए, ना कि सिर्फ सर्टिफिकेट के लिए आप webinar अटेंड कीजिए। तो सीरियसली आप कॉन्सेंट्रेट कीजिए, जहाँ भी हो सके आप नोट्स लीजिए, क्योंकि इस इन online webinar में अगर कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताते, कुछ टूल्स बताते, सॉफ्टवेयर बताते, ट्रिक्स टिप्स बताते, रेफरेंस बताते, तो आप वो लिख लीजिए। वो आपको webinar ख़त्म होने के बाद आप में उसमें ज़्यादा रुचि रखते हो तो आप उसमें ज़्यादा जानकारी ले सकते हो। और ये बार बार देखा गया है कि हम जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं वो अपना ऑडियो माइक बीच में चालू कर देते हैं या फिर चालू हो जाता है और उनके घर की बातें बीच में सुनने लग जाती है, या फिर उनके वीडियो चालू हो जाते हैं बीच में और वो पूरी webinar को डिस्टर्ब कर देते हैं। तो आप ये सीख लीजिए पहले कि आप जो भी ऐप इस्तेमाल कर रहे हो उस ऐप में ऑडियो चालू करने का कौन सा बटन है और बंद करने का कौन सा बटन है। वीडियो का भी आप ये देख लीजिए कौन सा, क्योंकि आप कभी-कभी कुछ इनफॉर्मल एक्टिविटी करते रहते हो, आपको लगता है कि वीडियो बंद है लेकिन वीडियो चालू होता है और सारे लोग वो देखते हैं आप जो भी कर रहे होते हैं। तो आप पूरी तरह से जान ले कि ऑडियो का बटन कौन सा है, ऑन ऑफ का, और वीडियो का कौन सा है, नहीं तो आप पूरे webinar को डिस्टर्ब करोगे। और ये बहुत बार हमने देखा है कि माइक ऑन कर देते हैं और आजू बाजू की आवाज़ें उसमें आ, आ, आने लगती है, या फिर कुछ बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस स्पीकर्स को होता है। ये भी आप समझ लीजिए कि आपको शेयर स्क्रीन नहीं करना है, आपको एनोटेशंस नहीं यूज करनी है, आपको सिर्फ सुनना है। और जब भी आप पे वो बोला जाएगा तभी आप अपने अनम्यूट कीजिए माइक को। हमने देखा है कि बहुत से webinar में कुछ जो पार्टिसिपेंट्स थे खुद ही स्क्रीन शेयर ऑन कर देते हैं खुद का, तो वो पार्टिसिप तो स्पीकर का स्क्रीन ऑफ हो जाता है और पार्टिसिपेंट्स का ऑन हो जाता है। तो ये होता है नादानी की वजह से होता है, अज्ञान होता है, ये पता नहीं होता है कि हम क्या कर रहे हैं। तो आप पूरी तरह से ऑप्शन जान लीजिए कि कौन से उस ऐप में कौन से फ़ंक्शन का मतलब क्या है। जैसे मैं बताता हूँ, गूगल मीट में जब भी कोई अगर हम एज अ पार्टिसिपेंट ज्वाइन करने जाते हैं तो वहाँ पे टू दो दो ऑप्शन आते हैं। एक आता है कि आप मीटिंग ज्वाइन करनी या फिर स्क्रीन शेयर करना है। तो कभी कभी कुछ पार्टिसिपेंट्स को ऐसे लगता है कि हम शेयर स्क्रीन का मतलब ये है कि हमें वो स्क्रीन देखना है जो भी प्रेजेंट करने वाले हैं उनका। तो इसलिए बहुत से पार्टिसिपेंट्स आते ही शेयर स्क्रीन के साथ ही एंट्री करते हैं। तो उनका उनका खुद का स्क्रीन उस मीटिंग में शेयर हो जाता है और जो स्पीकर होता है उन, उसका स्क्रीन ऑफ़ हो जाता है। तो आप पूरी तरह से समझ लीजिए कि आपको स्क्रीन शेयर नहीं करना है, आपको एनोटेशन जो होते हैं अलग अलग जो टिक मार्क हम कर सकते हैं पेन पेंसिल की तरह स्क्रीन पर वो हमें कुछ भी नहीं करना है और, और जो स्पीकर को है उनको डिस्टर्ब नहीं करना है। हर एक कॉन्फ्रेंसिंग ऐप में कुछ चैट का ऑप्शन होता है, वहाँ पे ज़रूरी उतना ही आप चैटिंग कीजिए या फिर शुरुआत में आप ग्रीट कर सकते हैं गुड मॉर्निंग आफ्टरनून आपका नाम और डेसिग्नेशन बताकर आप चुप हो सकते हैं या फिर अगर आपको कुछ इंस्ट्रक्शन देना है कि स्पीकर का स्क्रीन शेयर नहीं दिख रहा है पावर पॉइंट नहीं आ रहा है या फिर और कोई डिस्टर्बेंस तो आप वही उतने ज़रूरी पोस्ट है उसमें कीजिए, ना कि आप वहाँ पे किसी के साथ चैटिंग शुरू कर दिए या फिर अननेसेसरी डिस्टर्ब करना शुरू कर दीजिए। जितना भी ज़रूरी हो उतनी ही नेसेसरी चैट ही उसमें करनी चाहिए, ताकि जो ऑर्गेनाइजर है उसको भी पता चले कि जित उसने पढ़ने में भी आसानी हो कि जो जो इम्पोर्टेंट चैट्स है वही वो देख सकता है। बार बार जो ऑर्गेनाइजर की तरफ़ से सूचनाएँ दी जाती है वो सारी आप अटेंड करना, आप उसी की तरह करना है, क्योंकि webinar सक्सेसफुल करना है। जब बताया जाता है कि म्यूट, आप स्पीकर म्यूट करो, माइक म्यूट करो तो म्यूट कीजिए स्पीकर, या फिर वीडियो ऑन करो, ऑफ़ करो, जो भी कर कहेंगे वो आप मानिए, क्योंकि हमें पार्टिसिपेट करके हमें वहाँ पे इंटरेक्शन करना है, ना कि हमें वहाँ डिस्टर्बेंस करना। आपके आजू बाजू जो भी एक्टिविटी हो, अगर हो सके तो वो बंद करवा दीजिए। जैसे कुछ आवाज़ हो रही है, इधर से कुछ मिक्सर की आवाज़ आ रही है या फिर कोई उठा रहा है, बच्चा रो रहा है, तो इस तरह की एक्टिविटी हो सके तो आपके आजू बाजू ना हो, ताकि अगर गलती से आपका माइक ऑन भी हो जाए तो उसकी वजह से कोई डिस्टर्बेंस ना हो। आपको जब भी इंटरेक्शन करने का मौका पर मिलता है तो आप डिसेंटली बात कीजिए सबके साथ, विनम्रता से पूछिए आपको जो भी सवाल पूछना है। ये नहीं कि आपको जल्दी, आपको अगर कुछ दिक्कत आई हो webinar में पार्टिसिपेट करने तो वो वहाँ पे आप कंप्लेन करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि ये नॉलेज बेस्ड इंटरेक्शन है। वहाँ पे अगर नॉलेज की इंटरेक्शन हो तो ज़्यादा अच्छा है। अगर आपको कुछ दिक्कत आई है तो आप वो बात में बात कर सकते हैं, लेकिन webinar में आपको पूरी तरह से एकेडमिक की बातें करनी है। कुछ ये भी देखा गया है, जैसे आ, मैंने देखा कि कुछ आ, कुछ लोगों ने फेसबुक के ऊपर बहुत सारे सर्टिफिकेट डाले हुए हैं कि उन्होंने कौन कौन से webinar अटेंड किए, तो उसमें मैंने देखा कि एक ही दिन में दो दो तीन तीन webinar भी अटेंड किए गए हैं। तो मतलब ये हो सकता है कि उन्होंने एक के बाद एक टाइम, हो सकता है उनका टाइमिंग अलग अलग हो, लेकिन इस तरह से अगर हम इतने सारे वेबिनार्स एक ही दिन में अगर करना चाहे तो हो हम कोई भी बात एक ठीक तरह से समझ नहीं पाएँगे। तो ये अच्छा होगा कि बहुत सारे webinar आ रहे हैं तो नहीं ज़रूरी नहीं कि हर एक webinar आपको करना ही है, जो जिसमें आप रुचि रखते हो, जिसमें आपको कुछ काम करना है, वही आप webinar अटेंड कीजिए। सारे वेबिनार्स अटेंड करके आपको बहुत सारे सर्टिफिकेट जमा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और इस तरह का कोई फ्रॉड भी मत कीजिए कि दो अलग अलग मोबाइल है और एक मोबाइल में आपने दूसरा webinar अटेंड किया और, और दूसरे में दूसरा webinar अटेंड किया, एक ही एक ही समय पर चल रहे हैं दोनों दोनों, या फिर अलग अलग ऐप में चल रहे हैं। तो इस तरह से आप मत कीजिए, क्योंकि ये webinar जो है वो एकेडमिक इंटरेक्शन के लिए है और कभी ना कभी बात तो सामने आ ही जाती है कि एक ही समय पर दो webinar आपने अटेंड किए। जब भी आपको फीडबैक दिया जाता है तो ज़रूरी नहीं कि आप सारे एक्सेलेंट ही दो, सारे सारे टॉप वाले ही दो। आपको जो भी लगता है वो आपको रियल फीडबैक देना चाहिए, ताकि ऑर्गेनाइजर अगली बार उनसे कुछ सीख सके और उसमें कुछ इम्प्रूवमेंट कर सके। ये नहीं कि आपने ज़्यादा एक्सेलेंट बोल दिया तो आपको बहुत अच्छा ग्रेड मिलने वाला है या फिर सर्टिफिकेट जल्दी मिलने वाला है, ऐसे भी नहीं है। फीडबैक का मतलब ये होता है कि वो इम्प्रूव करना चाहते हैं, इसलिए फीडबैक मांगते हैं। तो आप अपना जो सही फीडबैक है वही दीजिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर इस पूरे प्रोसेस में webinar ज्वाइन करने से आखिरी तक अगर कुछ प्रॉब्लम आता है तो आप सीधे कांटेक्ट कीजिए ऑर्गेनाइजर से, उनके नंबर होते हैं, उनके ईमेल होते हैं, तो आप उनसे सीधे बात कीजिए, ना कि आप इधर सोशल मीडिया पे डालिए, उनकी कंप्लेंट कीजिए या फिर उनका नाम खराब कीजिए, क्योंकि आपको प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करना होता है तो आपको ये जानना ज़रूरी होगा कि क्या हुआ था जिसकी वजह से वो इशू हुआ है। तो आप सीधे ऑर्गेनाइजर से बात कीजिए और ये जानने की कोशिश कीजिए कि क्या हुआ था और आप अपना प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करने की कोशिश कीजिए। ज़रूर नहीं आप ट्विटर पे जाए और बताए सबको या फेसबुक पे डाल दे क्या हुआ था, तो आपको प्रॉब्लम सॉल्व करना है, बढ़ाना नहीं है। अगर कुछ पूरे webinar के दौरान कुछ टेक्निकल फेलियर होता है तो आप पेशेंस रखिए। कभी कभी होता है कि जो स्पीकर होता है उनकी तरफ से कुछ टेक्निकल इश्यू हो जाता है, फिर ऑर्गेनाइजेशन टीम की तरफ से होता है, तो आप पेशेंस रखिए, वहीं पे इरिटेट होने की ज़रूरत नहीं, कुछ चैट बॉक्स में कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है। ये किसी के भी साथ हो सकता है टेक्निकली, पार्टिसिपेंट्स के साथ, फिर स्पीकर के साथ, ऑर्गेनाइजर के साथ। ये इस लिमिटेशन है ऑनलाइन वेबिनार्स की, तो ये हमें एक्सेप्ट करनी चाहिए और हमें पेशेंस के साथ रहना चाहिए। इस तरह से अगर हम पार्टिसिपेंट्स और ऑर्गेनाइजर अच्छी तरह से अगर सारे netiquettes फॉलो करें तो सारे webinar जो अच्छे अच्छे से सक्सेसफुल होगी और जितनी भी मेहनत ऑर्गेनाइजर्स ने लगाई है उसका सही मायने में इस्तेमाल हो जाएगा।